आपका। आ, सबसे पहले तो आप बाजार पर इंडेक्स पर एक व्यू ही दें, क्योंकि उन्नीस तीन सौ से जो हम नीचे स्लिप हुए हैं एक रेंज में रहने के बाद Nifty अब अपने ऑल टाइम हाई से बीस हज़ार के ऑलमोस्ट चला गया था, वहां तक 700 पॉइंट अब करेक्ट हो चुका है। इंडेक्स पर इस वक्त किस Consolidation का समय और कितना खिंच सकता है?
नहीं, मेरे हिसाब से I think Consolidation जो है समय के हिसाब से बहुत ज़्यादा खिंच गया है, क्योंकि हम लोग अगर पिछले 2 साल का डेटा देखेंगे तो 4 to 5 weeks maximum Correction Time रहा है, इससे ज़्यादा समय मार्केट ने कभी लिया नहीं है। और इसलिए, और पिछले हफ्ते इनफैक्ट आप देखेंगे कि Nifty एकलव्य एक ही ऐसा इंडेक्स था जो नीचे क्लोज किया। दूसरे जितने इंडाइसेस थे, Nifty 500, Nifty mid cap 100, small cap और ग्लोबल इंडाइसेस भी, नैस्डैक, एस एंड पी, सबने पॉजिटिव क्लोजेस दिए डिस्पाइट व्हाट वी सॉ कि second half of the week में सेलिंग आया uh, बाजार में। तो उसके होते हुए दूसरे इंडाइसेस ने जो पॉजिटिव क्लोजिंग दी है, इसको हम लोग एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस मान के चलेंगे। 5 वीक्स बहुत ही लंबा समय है, मेरे हिसाब से बाजार मोस्टली बॉटम हो गया है। डाउनसाइड रिस्क अगर हम, हम लोग पकड़ना चाहें तो 61% जून और जुलाई का हाई और लो के बीच में जो एक लेवल आता है 19,156 का, वो मैं उसको वर्स्ट केस सिनेरियो पकड़ के चलूंगा। शायद वहां तक जाए भी नहीं, बट एक, एक रिस्क डिफाइन हो जाता है और वहां से हम लोग को वापस ऊपर की तरफ 20,000 की ओर चलते हुए जाना चाहिए, क्योंकि ब्रॉड मार्केट ऑलरेडी इंडिकेट कर रहा है काफी स्ट्रेंथ जो लार्ज कैप्स में हमने नहीं देखा है पिछले पूरे महीना। और मुझे लग रहा है कि सितंबर का महीना जो अगले हफ्ते से शुरू होगा उसमें शायद अलग ही रंग दिखे पिछले महीने के हिसाब से।
ये बताइए रोहित की इस समय बाजार के हिस्से अगर आप पूरा स्कैन करें, अगर आप mid cap, small cap, large cap सब देखें, तो एक ऐसा सेक्टर बताइए जहां पे आपको क्लियर साइंस ऑफ स्ट्रेंथ दिख रहे हैं और एक ऐसा हिस्सा जहां पे आपको क्लियर साइंस ऑफ वीकनेस दिख रही है।
तो मैंने simply if I run a 1 week heat map, हम लोग के स्ट्राइक पे हम लोग क्विकली रन कर लेते हैं, 1 वीक का हीट मैप रन करता हूँ, उसमें जो मिड कैप स्मॉल कैप के अलावा जो 2 टॉप Sectors uh, सामने दिख रहे हैं, एक है Nifty प्राइवेट बैंक इंडेक्स और दूसरा है Nifty रियल्टी इंडेक्स। तो ये दोनों, दोनों इंडाइसेस में हम लोग फिर थोड़ा और झांक सकते हैं अंदर की कौन से स्टॉक्स हैं। मैं प्रेज्यूम करूंगा कि जो, जो सेक्टर स्ट्रेंथ दिखा रहा है इस टाइम पीरियड में, और एक तीसरा अगर मैं गिन लूंगा तो शायद आईटी आए, but IT is not very strong. ये दोनों को मैं ज्यादा पकड़ दूंगा, Nifty प्राइवेट बैंक और रियल्टी जो दिख रहे हैं। तो इन्हीं में एक्सपेक्ट करेंगे कि अपसाइड ज्यादा देखा जाए, स्ट्रेंथ देखा जाए। थोड़ा मैं अगर टाइम पीरियड बढ़ा देता हूं, अगर 1 मंथ का बढ़ा देता हूं, तो पब्लिक सेक्टर स्टॉक्स भी इसके अंदर आ जाते हैं। तो ये 2-3 गिने हुए Sectors हैं जहाँ पे हमने अगेंस्ट द मार्केट स्ट्रेंथ भी देखा है, जैसे पीएसयूज में तो डेफिनेटली ये चीज हमने देखी है। uh, और फोकस करेंगे तो अगर फोकस करते हैं समझिए कि प्राइवेट बैंक्स के अंदर जो टॉप थ्री स्टॉक्स दिख रहे हैं सामने वन वीक के बेसिस पे वो है आरबीएल, फेडरल बैंक और एक्सिस बैंक। तो इसके अंदर हम लोग फिर जाके स्टडी करेंगे कि क्या रिस्क रिवॉर्ड है, क्या बन सकता है, मोमेंटम इंडिकेटर्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं इनके अंदर। सिमिलरली अगर मैं रियल्टी में भी जा रहा हूँ, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूँ मैं सुबह से यही देख रहा था कि uh, कौन से Sectors और फिर उसके अंदर कौन से स्टॉक स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, तो रियल्टी के अंदर भी जो टॉप टू परफॉर्मिंग है, एक तो आईबी रियल एस्टेट है और दूसरा महिंद्रा लाइफ। अब महिंद्रा लाइफ देखेंगे तो काफी ऑलरेडी मूवमेंट आ चुकी है उसमें पिछले कुछ हफ्तों में, but IB real estate is just starting to pick up और हम लोग उसको uh, उसका मंथली मोमेंटम इंडिकेटर मैं देख रहा था, उसका शायद बुलिश क्रॉसओवर आ सकता है अगर भाव यहाँ ही रहता है थर्सडे तक, तो उसमें एक पॉजिटिव इंडिकेशन आ सकता है।
हम्म। सर, आप जैसे अभी पहले आपने इंडाइसिस के बारे में बताया, फिर Sectors, Sectors के अंदर कुछ एक और शेयर्स बता रहे हैं। आ, मैं आपसे अगर ये पूछूं कि एक दो चार्ट आपको जो बहुत ही कन्विंसिंग लग रहे हो, भले वो डिफरेंट डिफरेंट Sectors के हों तब भी चलेगा, वो दो शेयर्स पे हमको ज़्यादा फोकस करना चाहिए तो?
सो, uh, मैं वही हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा था। ऑफकोर्स uh, मैं इतना बता दूं, we are not investment advisors, so we don't really recommend कि कोई uh, कोई खरीदारी या uh, बेचने का काम uh, इन बेसिस पे करे। बट हम लोग स्कैन करते हैं, तो मैंने uh, जैसे सॉफ्टवेयर बेस्ड स्कैनिंग किया और उसमें ये देखा कि परफॉर्मेंस किधर है और वो Sectors के अंदर फिर बेस्ट स्टॉक्स परफॉर्मिंग कौन से हैं और उसके और फिर वहां पे हम लोग इंडिकेशंस देखेंगे कि क्या करना चाहिए। तो रियल्टी में मेरे बोला टॉप में दिख रहा था आईबी रियल एस्टेट और you know banking में दिख रहा था आरबीएल। ये uh, इन दोनों में वन वीक गेन्स जो हैं वो मैक्सिमम थे। तो now of course if they have already moved, हमें ये सोचना पड़ेगा क्या कि ये भाव पे सही है कि नहीं है। स्ट्रेंथ का मतलब है कि strength is a area where you want to focus, क्योंकि जो स्ट्रांग है अगर बाजार ऊपर की तरफ चलेगा तो वही स्ट्रांग रहेगा, ऐसा हम एक प्रिजम्पशन करते हैं। फिर एंट्री पॉइंट ढूंढना, रिस्क रिवॉर्ड समझना, ये लोगों लोगों को खुद अपना अपने नजर से करके डिसाइड करना पड़ेगा कि उन्हें क्या एक्शन से लेने हैं।
ओके, ठीक है, ऑल राइट, एब्सोल्युटली। रोहित, शुक्रिया आज समय देने के लिए, सारी कॉन्वर्सेशन करने के लिए। आपने कहा कि ऑलमोस्ट आपको लगता है कि बाजार का बॉटम बन चुका है, ज़्यादा से ज़्यादा अगर बाजार इंडेक्स स्लिप होता है तो उन्नीस हज़ार एक सौ पचास के आसपास तक हो सकता है वर्स्ट केस सिनेरियो में। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रोहित आज समय देने के लिए और ये टेक्निकल्स हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करने के लिए। चलिए।